कभी समेलन की शुरुआत में लाइनों से करूंगा कि तेरे शहर का मोसम बड़ा प्यारा लगे तेरे शहर का मोसम बड़ा प्यारा लगे आज की ये शाम चुरालू तुमें बूरा ना लगे आज की ये शाम चुरालू तुमें बूरा ना लगे मैं कलेक्टर साथ बगवान के पास गया एक दिन सवा पांच का परसाद चड़ा के लाटर शो में आते आते ही लाटर शो में आते आते ही बगवान के पास गया भी मेरे पुराने बहुत दोस्त है गाउं के बच्पन के गंगा नगर नोकरी की चंडीगर नोकरी की वहां के बड़े दोस्त है पर टीवी में आने के बाद नए दोस्तों की फर्माइश करने सवा पांच का चड़ाया पर साधरम का है बगवान मेरे को नए दोस्त दे तो उसके बाद उन दोस्तों की बज़े से आज हम खड़े हैं हम अधरनी है बबुलाल जी इड़ो मोटो बबु में को न देखियो बाइसाब मैं अब सुरेश अलबेला जी मिले फिर ये बोडू मिला तो मेरे को बड़ी टेंशन सी होई मैं बगवान के मंदरी में दुबारा गया मैं का परमात्मा ये क्या किया मेरे साथ बोले बेटा सवा पांच रुपए के परसाद में तो ऐसे गोगड़ बिल लेंगे तो कहां दोस्ती की है मैं जूनेजा गोम रहे हमारे प्यारो साब आए हमारे अमित साओ जी है ऐसे कोई समार्ट से दोस्त देने थे तो तो बोले बेटा सवामणी आड़ा है कस्दी को उनवेर सब्सक्राइए परताब परताब जीक नियुनिवरशीटी तो स्वाकी नहीं है युनृशा दिस कौक युनुर्सीटी अगलेशलेच्ण एपके कद हान जी स्पीक रहे हैं केंदा बाबुलाल स्पीकिंग फ्रॉम एसकेडी केंदा हां जी स्पीको केता जी आजयो आपका शो करवाना है बोला जी आजाते हैं और कौन आ रहे है केंदा जी सुरेशल बेला अरुन जेमनी जी ख्याली जी चड़ा साथ राजपुरी जी अच्छा अच्छा तो बाबुलाल जी पैसे वेसे सेवा बताओ तो बाबुलाल जी शाने आदमी बोले जी उनको तो आमने सो सो महीं बुलाए हैं आप तो आजो हमारे याँ कलेक्टर साथ इसले साल गेहूं बहुत कम होई गेहूं कम होई तो तूड़ी कम होई पस्वों के लिए चारा नहीं था अब हर्याना से मंगाना शुरू कर दिया हमने जब हर्याना गोर्मिल्ट को पता लगा तो हमारे उस तूड़ी पे बेन लगा दिया अगले महिने मेरा इसार प्रोग्रम खटर साथ आयोए थे अब मैं का यार यह मांग उनसे कैसे करें तो मैंने फिर दंकी मारी मैंनका साथ हमारे अनमांगड जी ले की एक अजार लड़कियों का रिस्ता हमने अर्याने में कर रखा है हम सारा कैंसल कर देंगे क्योंके तोड़ी नहीं तो पूड़ी करते हैं यूद लड़कियां ज्यादा करते हैं अब इनको फोटो खीचना हो हुआ हुआ कि आप दंसे देखना सेल्फी खीचते टाइम लड़कियों का और बीड़ी पीते टाइम गाहों के बुड़े डोगरों का मुँ एक कैसा हो जाता है और मैं जिन्दिगी में सब करता लेकिन भीड़ी पीने वाले आदमी का बिल्कुल भी वरोसा नहीं करता क्योंकि वो बार बार एक ही बात कहता है देख अगनी आख में जूत नहीं बोल रहा है एक दिन मेरी लुगाई मेरे लिए खाना बना की लाई तो मैंने गाहिए तेने कौन सा खाना बनाया कौन सी सब कोविड की मेडिकल टीम को कोल कर दिया बोली मेरे हस्बेंड का स्वाद गायब होता है बाइसा वो मेरे को 14 दिन के लिए उठा के ले गए डायरेक्ट क्वारंटाइन वहाँ जैसे ही मैं गया कुनोंने मेरे से जाते ही पूछा तुम किस-किस से मिले थे मैंने भी छूपते से मेरी लुगाई से मेरी साड़ी से मेरे ससूर से मेरे भी खांदान गौ अंदर करवाया तो मस्त रेना चीह वाईसाब के दुनिया में ऐसे ही बहुत सारी टेंचन पड़ी है मैं तो इंटेलिजेंट आदम हो हम कभी क्या है हम कभी 50% पागल होते हैं क्योंकि 100% पागल तो कि में नहीं कर दें इसी में मिक्स कर दें मीरी लोगाई बिनती रही कि लियुट की Dualर कि अब मैं जैसे ही थेला उठा के जाने लगा तो बोला भाई साब पेमेंट अगले साल, बोला मैं उधारी में धंदा नहीं करता, मैं नहीं करता तेरा माल वापीस पकड़ अपना उपाईवाग की तेंजन जनया, वो हमी थे जो बचपन में बचपना भूल गए थे, वो हमी थे जो तेवी साल किम्बर में फासी के फंदे पर जूल गए थे, वो हमी थे जिसने विश्व विजेता सिकंदर के रत को वापस मूड दिया था, वो हमी थे जिसने गर्ब में शिक्षा पाकर दोनाचारिये के चक्रविव को तूड दिया था, वो हमी थे जिसने अंगारों पर चलने का साहस दूटा लिया था, और एक गड़ी गूटी मांगी थी किसी ने, तो पूरा पहाड दूटा दिया, वाँ, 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 हालां कि ख्याली भाई, इंगलीस ज्यादा हाड नी होती, बस उसमें थोड़ा सा पानी ज्यादा मिलाना पड़ता है, पर तो बाके में आड़ने होती, उसके बाद भ़भी शोप्त हो जाती है, अंगरेज बोला तेरे को इंगलीस आती है, मैंने का आती नहीं आती है, तो एक काम कर, वो जो लड़की साइड में खड़ी है, उसको इंगलीस में याँ बुला, अब मैंने के दिया, मैंने का बेभी फ्लीज कम दिया, लड़की आती, बगल में खड़ी हो गई, लेकिन अंग्रेज भी पठ्था डेड़ शाना, बोला आप इसको इंगलीस में वापि से लड़की आई थी, वहाँ जाके फिर बोल दिया, प्लीज कम जिया, अब तो हमने इतनी तरक्षी कर ली, हम चांद पे पहुंच गये, इसके पहले भी हमने एक बार ट्राई किया था, तो हम चांद पे जाने से दो किलो मेटर से चूप गये, तो इस सारे चोरे चोरी सब पे लिखने लग गए, बोले हिंदुस्तान चांद पे जाने से दो किलो मेटर से चूप गया, हमारा विकरम चांद पे जाने से दो किलो मेटर से चूप गये, हम चांद पे जाने से दो किलो मेटर से चूप गये, अब मैं आपको बताओं कलेक्टर साब, हम चार भाई है जो मेरा सबसे बड़ा भाई है वो M.O.M. पास है और वो बेरूदगार जो मेरा दूसरा भाई है वो M.B.A. पास है और वो भी बेरूदगार है जो तीसरा है वो M.A. है जो कोई भी कल लेता है और वो भी बेरूदगार है और जो चोथा है वो मैं मैं केवल पाफ भी पाफ और मैं हिंदुस्तान के हसी के सबसे बड़े शो दा ग्रेट इंडियन लाफ्टर चिलिंज का वीजेताओं बहुत अच्छा बढ़ को आज तो मौसम ने खूब साथ दिया है बभुलाल जी आज प्रोग्राम शुरू होने से पहले ही है ना पता नहीं मुसम भी बाग के साथ इनकी क्या सेटिंग है बादल बुदल दो चार मंगवा के इधर उद्धर और फुआर फुआर अब तो ठंड पड़गी धर है मतलब ठंड होगी हाँ चलो पड़िया आईए मुर्गी के इंड़े में से बच्चा कैसे निकलता है वो छोड तो यह बता गुस्ता कैसे है नमानगड से शुरू होके चंडिगड तक पूरा हर्याना है हर जिले के अंदर मस्ती है और हर आदमी वहां का मस्त है थोड़े दिन पहले हम सोनिपत गए शो करने तो दिल्ली ए इंट्र होगा गंदा नाला पार करोगे कच्ची बस्ती में हमारा ओफिस तो मखा ठीक है जी अब मुर्थल से मुड़े तो एक ताउ दोती कुड़ता पैड़ के सड़के किनारे खड़ा माई का लाल चोदरी चोड़ा होगे जैसे हम मुड़े मुर्ती पूछा मुझा जाओ पूछते पूछते जावगा तू तीन दिन नहीं पहुंचेगा मैं आगे फिर गया नजदीक जैसे ही लगा कि हां यार यह शैर में इंट्रू अने वाड़ा गंदा नाला आ गया इसके उपर से जाना है जो मुझे बताया था किसीने मैंने ताउ को पूछा मगा सब जबाब उल्टा सिदा दे रहे हैं अंटी जी मेरे को बढ़िया मिल गए मैंने का ताई जी राम राम बोले राम राम कच्छी बस्ती यह बोले बेरा नहीं बेटा टक्कर मारके चेक कर ले तो वहां सारे एक से एक बढ़के हैं ऐसे ही उन हर एक जो जितना बड़ा हसी क आपके जोरदार तालियों के साथ हर्यान भी आइटम अरुड़ जेमिन जी अर्याना के आत्मी को हासने के लिए कही जाना नहीं पड़ता वह पुलिस के सिपाई को छुट्टी चाहिए बहुत काम है छुट्टी नहीं मिल सकती बहुत चुट्टी तो मैं लेकर रहूंगा बलत्षा एक सवाल का जवाब दे चुट्टी दे दूगा बूले सवाल कुछ भी पूजलो बलत्षा ये बता कठप पाने बाहु बली को क्यों मारा रहा हो सकता है बाहु बली ना कठपा को छुट्टी तेने से मान कठतिया बहुत बढ़िया एक और को छुट्टी चाहिए पहुंच गाए सच्टों के पास बोले किस लिए मेरी शादी है अभी इस पर तोन मना करें गरवाज बोले तो लोगाई देखने के बाद पता चलाएं तो हम बहुत सहज आश्या में जीने वाले लोगा क्योंकि जो मन में वह जबान पर वह एक मुगदमा चल रहा तो तो एक ताई गवाई के लिए आई अच्छा दोनों वकील उसी के गाउं के तो पहले वकील ने पुझे बले ताई मुझे जाना है खूब जानू हूं गुलाब सिंग का छोड़ा है तो एक नंबर का जूट था कि लुगाई तक तो छोड़ के चली गई थी विचाराव वकील सलने रहे गया उसने दूसरे वकील की तरह विशारा कर दिया और ताई से जाना है अच्छी तरह जानू हूं करनेल काने का छोड़ा है यह एक नंबर का याश तेरी लुगाई से 20 का चक्कर था भाई साब साफ मामला है अभी कुछ दिन पहले ही गटना मैं दिल्ली में अपनी कार से जा रहा था एक रेड लाइट पर खड़ा था वो बत्ती कब हरी होगी मुझे ध्यान नहीं रहा हूं तो एक मोटर साइकी लाई गूंगा हमके मेरे पास मेरे कार का शीशा खटखटाया मैंने शी अख़यार कशे डियर कोर शीच हुआ सब्सेश्न बोले कितने पैसे करों स्टेशन चलेगा पूले हां में कित्ने पैसे पॉले पड़ी यह तोरा श्तेश्न अच्छा मैं पैसे कम कराने होते हैं जगे को पास बुला ले तो यह तो रास्टेशन विक्षेवाड़ा बोला आत नीचे कर ले वर रेल के नीचे आजागा कि अज़ेका फर्याने करते हैं यह जवाब इंतल सवाल आफ्य सोơnते हैं लेकिन जवाब अर्याने के लिए पोहुन तो बाल करने वाल ने समा ने सवाल कर दिया हुं बोले बाल कर रहे हैं बोले बड़ावी hydration तो काम तेरे बसकीनियों पूछ को रहा है तो एक बुद्धा बैठा बीडी पी रहा था थे एक ने पुछे बले ताव बीडी पीवे है अब काईदे से सवाल गलग है भाई जब तो यह दिख रहा है वह सवाल कर तो रहा है फिर क्या अर्याने का आदमें जवाब उल्टे द लोगों के सवाल उलते हैं वह एक अर्थी जा रही थी लोग राम नाम सत्य करते में जा रहे थे तो जो मरा था उसके छोरे से एक ने पूछा यह मर गया के हजीव सवाल है पर आपने देखाओ कर लोगों सवाल पूछते हैं आज ही पूछ रहे थे ख्याली से इसके आत्म पट्टी बंदी भी थी आत्मा चोट लग गई के यह बला ना फैसन है को एक की भैंस कटी रेल से तो उसन रेलवे मुकद्मा कर दिया तो जज ने इंजन ड्राइवर को बलाया और पहला ही सवाल उससे ऐसा किया जब यह भैंस कटी तो यह पट्रियों पर थी बले ना जी खेत में चर रही थी वो तो इंजन की नियत खराब होगी उस पर क्या करें तो जो मरा था उसके छोड़े से एक ने पूछा बोला यह मर गया के बुले ना बजार गुमान ले जा रहे हैं इसमें सांज ना घर छोड़ देंगे और तू कह तो तेरे घर छोड़ दें तो जाइसरेकाल राम राम कलकते में ऐसे प्रोग्राम कर रहा था तो सामने आके एक बैठ गई मैं कई भाई साफ आप ताली नहीं बजा रहे हैं बोले मैं पैसे वाला आदमी हूं ताली बजाने के लिए आदमी रखे हुए मैं तो और सुनाया मैं कहा सर आप तो हस भी नहीं लें बोले सुना नहीं मैं पैसे वाला आदमी हूं हसने के लिए आदमी रखे हुए पिर मैं जब दुबारा गया तो मुझे बाजार में मिले मेहदी आत्मे लगी हुई कंगन बना हुआ मैं कहा बाई साथ आपके बड़े में एक पहलवान आ गया उसने कह कोई कुष्की लड़ो गाहूं में पहलवान नहीं लोगोंने कही ऱ तो नाक कठेगी क्या करें Very dataug अब पहुंच गए अगरवाल साथ के पास, उनने कहीं जी राम राम के राम राम, मुले जी गाउं में पहलवान आया, मुले सार गाउं की नाक कटी जा रही है, कोई उपाय बताओ, अगरवाल साथ ने सोच के कहा, कि नाक तो नहीं कटेगी, बुल कैसे कि कुष्टी में लड लोगों ने कहीं ये पहले तो कट रही थी, जा नहीं कट रही थी, ये अब जरूर कटेगी, अगरवाल साथ ने कहा, चलो तो, गए, कुष्टी शुरू हुई, अखाडे में, अब पहलवान तो पहलवान, उनने अगरवाल साथ को पटकने के लिए, कंदे पर उठा लिए, और गुरू सीन ये बना, कि अगरवाल साथ का मूँ पहलवान के कान के पास पहुच लिए, अगरवाल साथ ने पहलवान के कान में का, बेटे पांच लाक रुपी दूगा, चित्त हो लिए, पहलवान आखें बदलने लग लग लिए, बुले देख ले, पांच कुष्टी पहलवान की समझ में आ गई, उसने ऐसा उल्टा दाओ मारा, खुद ही चित्त हो गया, गाओं की नाक बच गई, दूसरे दिन पहलवान गया, अगरवाल साथ के पास, बोले लग पांच लाक बुलकाई की, अरे बोले सर आपने कल बाइदा अखाडे में किया था, कि पांच लाक दूगा, चेत हो जा, ताली उठाना, बोले बेटा, बोले आखाड़ा था, तू अपना दाओ चला था, मैने अपना दाओ चला था, पता थोड़ी चलता है करेक्टर साब, कि किसी के मन में क्या है, पढ़ोशी का बच्चा रह रहा हो, तो सर में दर्द होता है, और हमारे यहां का एक मजदूर महिने में पांच हजार डालर कमाता है, तुम्हारे यहां का लगवग चार भारो बेटा है, हमारा सरकार यह नहीं बचता है, तो मैं का यह कौंसी बड़ी बात है मुझे ब्यांके समझ कि बताना मैं का यह कौंसी बड़ी बात है मेरे यहां का एक है मैले MP तसजार रुपे तंका पाता है और महीने में एक करोड करटा है सबसे पहले इसाई को खड़ा किया बोले अपनी आखिर इच्छा बताओ अपने इच्छ को मनाओ उसने बाइबल मंगाई और गोड से मी एंड अल को किया जैसे फांसी के फंदे का खटका दबाया तो फंदा गले तक आया रोक गया बोले इसकी तो सुन ली गोड ने बच गया उतारो फिर मुसलिम भाई को खड़ा किया उन्होंने भी कुरान सरीफ म मनाया जैसे खटका दबाया तो फंदा फिर गले तक आया रोक गया बोले इसकी भी सुन ली अल्ला ने बच गया उतारो हिंदू हिंदू को खड़ा किया तो वो खड़ा ही दा उन्हें के अपनी आखिरी किसा बताओ वो बोला पहले एक साल की चुट्टी दिलाओ बोले एक उनका एक गौड उनका एक खुदा मेरे तो पूरे 33 करोड एक मिनिट में किसको मनाऊं और जिसको नहीं मनाऊं वो ही मरवा दे तुम उनको मनाऊं उसने संकर भगवान को द्याया जैसे घटका दबाया तो फंदा फिर गले तक आया रुक गया सर्दार को घड़ा किया बोले अपनी आगरी इच्छा बताओ सर्दार बोला बेवकूफ मत बनाओ साले पहले से खटके को ठीक कराओ मेरा एक दोस्त नेता जब भी में उसके घर जाता हूं उसके बच्चे कहते चाचा जी नमस्ते अब कर में जब दुबारा गया तो मामा जी नमस्ते तो पापा मम्मी से कह रहे थे यह साला पर आ गया तो जब रात को खानवाना खा रहे थे तो उसका बड़ा बेटा आ गया बोले पापा मुझे राजनीती सिखा दो राजनीती नहीं करते पर आप क्यों करते मैंने का यार यह सुएगा नहीं इसको कुछ बता दे तो बोला बिटा राजनीती आप भी सुनो ध्यांग से बोला राजनीती में होता क्या है देश होता है तरक्की होती है अर्थबवस्ता होती है सरकार होती है यह जंता होती है करमचारी होते है यह से चीज़े होती है बोले मेरी अगर में कमाता कौन है पापा आप तो यह समझ लिए कि मैं अर्थ बिवस्ता हूं आए बोले इसमने सरकार है थो यह तो यह समझ लिए कर्म जाज़ा जा जाए हम उस तुमारी लिए तो कर रहे यह समझ लो तुम देश की जनता ओ वो जाके सो गया सोते सुने डरावना सपना देखा वो सपने में अर गया जाकरके वो पापा के कमरे में गया तो पापा वाँ था ही नई है फिर व스ों मं मंई के कमरे से भूज नो कराणी के कमरे से कोज उुसर को आ हॉआ एगा धी अन्हेरे में सो रहा है हुआ लुए है यह सोगे लिवी देखा हम चाइवाइ पी र्लै थे तो जाक आ गया कही wood पापा, मैं तो राज नीती सिख्या। उन्हें गई बड़ा जल्दी सीखा। क्या सीखा। कहता जी अर्थ विवस्ता कर्मचारी का सो सौन कर रही थी। सरकार सोई पड़ी थी। देश का वविस अंधिरे में था। और जंता विचारी घड़ी घड़ी देखे नहीं थी।